साथियों दिन दयाल जी कहते थे कि आत्म निर्भरता और स्वयम सहायता सभी योजनाओं के केंद्र में होनी चाहिए उनके इन विचारों को सरकार की योजनाओं और सरकार की कायर संस्कृत में निरंतर लाने का प्रयास किया जा रहा है आप देखिए मेकिन इंडिया के केंद्र में आत्म निर्भरता है आज रेल के डिबों से लेकर मोबाइल फोन और सेना के लिए आधुनिक अस्त्रस अस्त्र तक भारत में बनने लगे है पुरवान चल सहीत पूरे यूपी में भी अनेक नई फैक्ट्रियां बीते पांच बर् की है इसी तरह स्टार्ट अप इंडिया के केंद्र में भी आत्मंदिर भरता है बीते पांच वर्ष में लगबग 26,000 नए स्टार्ट अप रजिस्टर हुए हैं जिससे भारत के युवाओं ने भारत की लाखों युवाओं को रोजगार देने का भी काम किया मुद्रा योजना के केंद्र में भी आत्मंदिर भरता और स्वयम सहायता है इस योजना ने पूरे देश में लगबग 5,500 करोण नए उद्यमी तयार किये हैं करीब 3,000 करोण रुप्य का मुद्रा रह वारानसी के ही लगबग 6,500,000 साथियों को मिला है प्रदान मंत्री कसान सम्मान निदी के मुल में भी स्वयम सहायता ही है इसके तहट यूपी के लगबग 2,000 करोण किसानों को करीब 12,000 करोण रुपिये उनके खाते में ट्रांस्पर किये जा चुके हैं बाई और बैनों हमारी सरकार समाज की आखरी पंक्ति में खड़े व्यक्ति तक पहुंचने के लिए उस तक विकास के लाब पहुंचाने के लिए लगातार काम कर रही है आप बताईए वो पचास करोड से अधिक देशवासी जिनको आज आईश्मान भारत के तहट 25,000 रुपिये का मुप्त इलाज संबव हुआ है वो कौन है ये सब्तर वर्षों में विकास के आखरी दाइदा पाइदान परी तो रहे हैं आज देश में लगवक 90,000,000 गरी मरीजों को इलाज मिल चुका है जिसमें से यूपी के 3,000,000 और वारा नसी के करीब 16,000 हमारे साथी है देश के वो 11,000,000 करोड साथी भी अंतिम पाइदान पर ही थे जिनके घर में पहली बार साउचालय पहुँचा है देश के वो आठ करोड से दिक परिवार भी अंतिम पाइदान परी थे जिनको पहली बार उजवला का गैस कनेक्शन मिला है इसमें भी यूपी के करीब देड करोड और वारा नसी के लगबग पौने दो लाग परिवारों को लाब हुआ है इन में भी करीब पचास लाख मेरे दलीद भाई बहनों के परिवार है जिनको उजवला का गैस कनेक्शन मिला है देश के करीब दो करोड साथी जिनको पक्का आवास मिला है वो भी आखरी पाईदान पर खड़े हुए लोग थे आज जिन 24 करोड देश स्वासियों को चार लाख उर्पिय तक का दुरगटना और जीवन भी मा मिल रहा है वो भी अंतिम पाईदान पर थे जिन करोडों किसानों स्रमीकों छोटे वेपारियों को साथ वर्ष की आयू के बाद तीन हजार रुपिय की मासिक पैंसन की सुविदा ता हुई है वो भी विकास के आखरी पाईदान पर रहे है साथियों आजादी के लंबे कालखन तक इस आखरी पाईदान को बनाये रखा गया क्योंकि इसकी समस्याओं को सुल जाने में नहीं उल जाने में ही राजनितिक हित्षिद्ध होते थे लेकिन अब स्थितियां बदल रही है देश बदल रहा है जो आखरी पाईदान पर रहा है उसे अब सर्वोच्च प्रात्फिक्ता दी जा रही है महादेव के आशिरवात से देश आज वो फैसले भी ले रहा है जो हमेशा पीछे छोड़ दिये जाते थे जम्मु कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने का फैसला हो या फिर सिटिजन्सिप एमेंडमेंट एक बर्सों से देश को इन फैसलों का इंतजार था देश हित में ये फैसले जरूरी थे और दुनिया भर के सारे दबाओं के बावजूद इन फैसलों पर हम कायम है और कायम रहेंगे आज बाबा बोलेनात की नगरी में अवदुद बाबा भगवान राम के सानित्य में दिन दयाल की स्मृति में मैं काशी के लोगों को देश के लोगों को ये विश्वात दिलाता हूं कि देश के लिए काम निरंतर जारी रहेगा